पामसंडरी प्रोसेशन में हम दिल्ली से कुछ खबर लेकर आए हैं साथ साथ देश के कुछ ऐसे लाकों से पामसंडरी प्रोसेशन की जलकिया आपके साथ सामने पेश करेंगे हम देखेंगे लखनोग, कालिंग पॉंग, चतिसगर, गाजियाबाद और चलेंगे साथ को पार करके श्री लंका सबसे पहले दिल्ली के एक प्रोसेशन की जलक पामसंडरी का प्रोसेशन है यह उस बात का प्रतीक है ये जब हमें तिहास में जाते हैं, तो हम देखते हैं, जीजस क्राइस येश्व मसी ने जो है एक दधी के बच्छे पर बैटके येरूशले में वजेई प्रवेश किया तो ये उस बात की जो है दवाही है, ये श्रमसी जो है वो शानती का राजकुमार है, वो राजाओं का राजा है मैं इसे में तमाम दिल्ली के चर्चों का धन्यवाद देना चाहता हूँ जो इसे में हमारे साथ हैं, तमाम लोग हमारे पास आए हैं तमाम पास्टर्स का बिशप्स का धन्यवाद देना चाहता हूँ दिल्ली पुलिस और दिल्ली के जो हमारे ओफेसर्स हैं वो इससे में हमारे जलूज को पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे हैं और पूरे साथ हो हमारे साथ सेंट फॉर्मस चर्च कर रॉल बाक से चलते हैं और क्राइस्ट मैथ्यू चर्श सब्जी मंडी तक वो हमारे साथ रहते हैं इल्ली का पाम संडे का प्रोसेशन पार्दकंज की तरफ जा रहा है। अब चलते हैं का लिंग पॉंग और वहाँ पे रखते हैं कि वहाँ का प्रोसेशन कैसा रहा। Today we commemorated the solemn entry of our Lord Jesus Christ into Jerusalem as Palm Sunday. May our Lord Jesus Christ who is King of Kings may bless you all. हमारी कलीशे का चलन जो की 167 एर से लगतार चलता हो आ रहा है और हम काफी लंबे अर्से से कई सालों से यूहीं पाम संडे के जूलूस को निकाल रहे हैं। Today Jesus tells you even if you are collapsed, even if you are fully destroyed, I needs you. I need you to pass my message to the ends of the world. आये चलते हैं मोर्टोवा, Shri Lanka के वहाँ पर पाम संडे प्रोसेशन कैस तरह से निकल रहा है और इसको लेकर आ रहे हैं इर्टिदूला लरेज। Thank you Rocky Peter, so I am Tidula and I am now here at Porto, Shri Lanka. As you can see the Palm Sunday processions have appeared in Koro Tours, so we will learn more about this from Reverend Asir Pereyad. Today is a special event for us, we are gathered here around 2000 people and we are gathered here many churches, so we are going to share our witness in this village as one church. Today we celebrated the Palm Sunday as a procession and it was a big witness to the entire city of Bareilly. I would like to share the Easter joy. So I wish all of you a very happy Easter. May the risen Lord bless and protect you. May God give peace to this world. Amen.